हेलो एवरीवन, तो आज मैं आपके साथ में शेयर करने जा रही हूँ रमज़ान स्पेशल इफ्तार स्पेशल अंडा 65 cutlet की recipe, जो एकदम नई और unic recipe है। इस रमज़ान ज़रूर इस cutlet को ट्राई कीजिएगा। बहुत ही unic recipe, बहुत ही क्रंची और क्रिस्पी बनते हैं, ऊपर से क्रंची और अंदर से जूसी बनते हैं। तो अगर आपको ऐसी मेरी नई नई रेसिपीज़ पसंद आती है तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। तो सबसे पहले हम हाफ kg potato लेंगे, इसे बॉईल कर लेंगे। बॉईल करने के बाद में इस तरीके से जो एकदम बारीक कद्दूकस होता है ना, यानी शेडर होता है, उसे शेड कर लेंगे। अब इसमें 1 टीस्पून ताज़ा अदरक लहसुन का पेस्ट डालेंगे, नमक डालेंगे अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग, 1 टीस्पून जो है तो ज़ीरा डालेंगे, 1 टीस्पून चिली फ्लेक्स डालेंगे। तो आप इसके अलावा रेड मिर्ची पाउडर भी यूज़ कर सकते हैं। 1 टीस्पून भुना कूटा ज़ीरा पाउडर लेंगे और फिर इसे अच्छे तरीके से हमें तो मिक्स कर लेंगे। तो भुना ज़ीरा कूटा पाउडर जो होता है ना, उससे बहुत ही बढ़िया इसमें एक अरोमा भी आता है और टेस्ट भी आता है, तो ज़रूर इस्तेमाल कीजिए। तो अब हम क्या करेंगे, अच्छे तरीके से इसे मिक्स कर लेंगे और इसकी कंसिस्टेंसी इस तरीके की हो जाएगी। तो जो एकदम बारीक शेडर होता है ना, उससे हम करेंगे। इसे साइड में रख देंगे। अब हम क्या करेंगे, 5 बॉयल egg लेंगे, उसे भी हमने शेडर से शेड कर लिया है और उसमें डालेंगे हम 2 टेबल स्पून कॉर्नफ्लावर डालेंगे, 1 टीस्पून जो है तो व्हीट फ्लावर डालेंगे। ऑप्शनल है, अगर आपको व्हीट फ्लावर डालना है तो डाल भी सकते हो, लेकिन स्किप भी कर सकते हैं, लेकिन कॉर्नफ्लावर डालना ज़रूरी है। हाफ टी स्पून से 1 टीस्पून ब्लैक पेपर पाउडर डालेंगे, क्रश किया हुआ ब्लैक पेपर भी डाल सकते हैं। 1 टीस्पून भुना हुआ ज़ीरा पाउडर डालेंगे, 1 पिंच करके लाल कलर डालेंगे, यानी लाल फूड कलर डालेंगे। ऑप्शनल है ये भी, अगर आपको डालना हो तो डाल भी सकते हैं, वरना स्किप भी कर सकते हैं। 1 टीस्पून जो है तो ज़ीरा डालेंगे, 1 टीस्पून चिली फ्लेक्स डालेंगे। फिर इसमें थोड़े सा कटा हुआ हरा धनिया डालेंगे और इसे भी अच्छे तरीके से जो है तो हम मिक्स कर लेंगे। और इसमें 1 टेबल स्पून भरकर हमने जो है ना तो विनेगर भी यूज़ किया है। बाकी हम इसमें बिल्कुल कुछ भी नहीं डालना, इसका खुद का एक मॉइस्चर होता है जिससे ये बहुत ही अच्छे तरीके से मिक्स होता है। तो देखिएगा इस बढ़िया तरीके से कलर भी बढ़िया आ चुका है और मिक्स भी हो चुका है। अब इसके छोटे छोटे इस तरीके के हम बॉल्स बना लेंगे, ज़्यादा बड़े बड़े नहीं बनाना। अगर आपको cutlet बड़े साइज़ के चाहिए तो इसके बॉल्स जो है तो बड़े बनाइए, छोटे चाहिए तो छोटे, तो हम मीडियम साइज़ के बनाएंगे। तो इस तरीके के हम छोटे छोटे बॉल्स बनाकर रेडी कर लेंगे। अगर आप हाथ को ऑयल लगा लें या हाथ को पानी भी लगा लें, उससे भी बहुत ही बढ़िया बनकर रेडी होते हैं। एकदम ये बॉल है तो चिकने बनकर रेडी होते हैं। अब ये हमारे सारे बॉल्स हमने रेडी कर लिए हैं बना के। अब जो हमने आलू को भी इसमें आ रही स्पाइसेस मिला के रखे ना, वो भी हम थोड़ा थोड़ा लेंगे, उसे इस तरीके की टिक्कियाँ बनाएंगे और उसके अंदर जो है तो हमारा अंडे वाला बॉल डाल देंगे और उसे इस आलू की जो फीलिंग है उसकी अंडे वाले बॉल पर कोटिंग कर देंगे इस तरीके से, और अच्छे तरीके से हाथों से मिक्स करेंगे। लेकिन हाथों को पहले ऑयल लगा ले या तो फिर वाटर लगा ले, तो इसके बॉल्स बढ़िया तरीके से बनकर रेडी होंगे। तो हमने ये सारे जो है तो cutlet बनाकर रेडी कर लिए हैं। अब हमारा थर्ड स्टेप है, तो हम एक बॉल लेंगे फिर से, और इसमें 3 टेबल स्पून जो है तो कॉर्नफ्लावर डालेंगे, 1 टेबलस्पून जो है तो व्हीट फ्लावर डालेंगे। इसमें नमक डालेंगे हस्ब ज़ायका, 1 टीस्पून चिली फ्लेक्स डालेंगे और थोड़ा थोड़ा करके वाटर डालेंगे, इसमें मिक्स करेंगे। तो पहले थोड़ा सा ही वाटर डालना है क्योंकि इसके अंदर लम्स हो जाते हैं, तो हमें थोड़ा सा वाटर डालेंगे और मिक्स करेंगे इस तरीके से। अब इसमें और फिर से थोड़ा सा वाटर डालेंगे। तो इसकी हमें तो एक बैटर रेडी करेंगे ताकि जो है तो हम इसे है तो अपने जो बॉल्स है cutlet है तो वो कोट कर सके। तो यहाँ पर इसकी कंसिस्टेंसी हमें इस तरीके की चाहिए, अच्छी पतली कंसिस्टेंसी चाहिए। और हम यहाँ पर भुनी हुई सेवई होती है ना वो लेंगे, बिना भुनी हुई भी हम यूज़ कर सकते हैं, लेकिन हम भुनी हुई लेंगे। अब जो हमने बैटर बना के रखा है कॉर्नफ्लावर का, उसमें अपना जो cutlet है वो डिप करेंगे। और जो फिर सेवई है तो हमने इसे हाथों से पहले सेवई को क्रश कर लिया है, बहुत अच्छी तरीके से क्रश किया है। और फिर इस तरीके से उसे कोट कर लेंगे। बहुत ही ज़्यादा आसानी से कोट हो जाता है, कोई हमें परेशानी नहीं होती। इस तरीके से जो है तो कोट कर लेंगे। फिर हाथों से जो है तो थोड़ा थोड़ा इन सेवई को प्रेस कर लेंगे, लेकिन ज़रूरी पॉइंट कि सेवई को है तो पहले हमने हाथों से क्रश करके इसके छोटे छोटे टुकड़े कर लेना है। अब यहाँ पर एक है तो टूथ पेस्ट लेंगे, जो छोटी वाली होती है ना, जो पान वगैरह में हम यूज़ करते हैं, तो और इस तरीके से इसमें बीच में जो है तो प्रेस कर देंगे। तो इस तरीके से हम सारे हमारे cutlet जो है तो बना करके रेडी कर लेंगे। बहुत ही आसानी से बन जाते हैं और बिल्कुल भी ऑयल में जाने के बाद में टूटते भी नहीं है, बिखरते भी नहीं है और बहुत ही unic recipe. अगर आपको रेसिपी पसंद है तो ज़रूर एक लाइक भी कर देना, क्योंकि आपके एक लाइक से तो बहुत मोटिवेशन मिलता है मुझे। तो इस तरीके से हम सारे हमारे cutlet बना करके रेडी कर लेंगे। अब हम क्या करेंगे, गैस ऑन करेंगे। गैस पर जो है तो एक कढ़ाई रखेंगे, इसमें ऑयल डालेंगे। तो ऑयल हम इतना डालेंगे cutlet अच्छी तरीके से डीप हो जाए। और ऑयल को एकदम गर्म करेंगे, यानी हॉट ऑयल में हमें ये cutlet फ्राई करना है। स्लो ऑयल में करेंगे तो जो आलू है पूरा ऑयल सोक कर लेंगे और ये cutlet पूरी तरह से बिगड़ जाएंगे। तो इस बात का ज़रूर ख्याल रखें। तो 7 से 8 मिनट में देखिएगा इस जो cutlet है उसमें कितना बढ़िया कलर आ चुका है। तो इसे हम 2 से 3 मिनट और भी बनाएंगे और फुल फ्लेम पर इसे फ्राई कर लेंगे।
अब यहाँ पर हमने फ्राई करके सारे रेडी कर लिए हैं। अब जो हमारा सेकंड बैच है वो भी अब हम इसमें डाल देंगे और फ्राई कर लेंगे। तो फुल फ्लेम पर ही हमें फ्राई करना है। अब एक सर्विंग डिश लेंगे और इसमें सर्व कर लेंगे।
तो अब एक हम सर्विंग डिश लेंगे और इसमें यहाँ पर हमारे अंडा 65 cutlet जो है तो सर्व करेंगे। तो देखिएगा इसे कितने अच्छे देखने में लग रहे, ऊपर से एकदम क्रंची और अंदर से एकदम जूसी, और टेस्ट तो इतना लाजवाब है कि अगर आपने इसे एक बार बना के ट्राई कर लिया ना तो यकीन मानिए आप इस Ramzan में 2 से 3 बार तो इस cutlet को ज़रूर बनाकर रेडी करेंगे। तो I hope guys आपको ये सुपर डिलीशियस recipe पसंद आई हो। अगर आपको ये रेसिपी पसंद है तो प्लीज़ लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना। साइड में जो बेल बटन आता है उसको ऑल पर क्लिक कर देना ताकि आने वाले हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। वीडियो वॉच करने के लिए शुक्रिया गाइस, अल्लाह हाफिज़।